इस वीडियो में हम एक इबारत यानी पैसेज को पढ़ेंगे जिसका नाम है शॉपिंग यानी ख़रीदारी। आपने भी मेरे साथ रीड करने की कोशिश करनी है ताकि आपको इंग्लिश रीड करना आए। चलें हम शुरू करते हैं। इस चैप्टर का या पैसेज का नाम है शॉपिंग। शॉपिंग यानी ख़रीदारी। चलें अब हम इसे पढ़ते हैं। One day Razia and Hassan went shopping with their father and mother. They wanted to buy something. यानी एक दिन रजिया और हसन शॉपिंग यानी ख़रीदारी पे गए अपने अब्बू और अम्मी के साथ। उन्हें कुछ खरीदना था। चलें अब हम आगे पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए ये पैराग्राफ में लिखा है एट द बुक शॉप, यानी यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि अब वो लोग किताबों वाली दुकान पे चले गए, बुक शॉप पे चले गए, जहाँ पे किताबें और मुख्तलिफ स्टेशनरी का सामान दस्तयाब होता है। चलें अब हम आगे पढ़ते हैं कि बुक शॉप पे क्या हुआ। Mother, what do you want Hasan. अब यहाँ पर देखिए मदर लिखा है और सामने दो नुक्ते लगाए हैं। इसका मतलब है कि अब अम्मी यानी मदर बात कर रही हैं। मदर ने क्या कहा? What do you want Hasan, यानी हसन तुम्हें क्या चाहिए। और अब यहाँ नीचे देखिए हसन ने इस बात का जवाब दिया। यहाँ पर हसन का नाम लिखा है और सामने दो डॉट्स हैं। हसन ने क्या कहा? I want a writing book and colour pencils. यानी हसन ने जवाब दिया कि मुझे लिखने के लिए एक किताब चाहिए और कुछ कलर पेंसिल्स चाहिए, यानी रंगीन पेंसिलें चाहिए। चलें अब देखते हैं कि इस बात के जवाब में मदर ने क्या कहा। मदर, फिर आगे दो नुक्ते लगे हैं। What do you want Razia. अब अम्मी ने जो है हसन का जवाब सुनने के बाद रजिया से पूछा कि रजिया तुम्हें क्या चाहिए। अब देखते हैं रजिया ने क्या कहा। Razia, I want a pen and a story book. अब रजिया ने कहा कि मुझे एक पेन यानी एक कलम चाहिए और एक स्टोरी बुक चाहिए यानी कहानी की किताब। ये सब कहाँ हो रहा था? एक बुक शॉप पे। मदर, हसन और रजिया कहाँ पे थे? बुक शॉप पे यानी किताबों वाली दुकान पे, जहाँ पे स्टेशनरी का सामान भी दस्तयाब होता है। चलें अब हम देखते हैं यहाँ पर फिर से दो पैराग्राफ, सॉरी दो ब्रैकेट्स में अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, एट द टॉय शॉप। अब यहाँ पर ऊपर वाले की तरह ही नीचे भी यहाँ ब्रैकेट्स में लिखा है एट द टॉय शॉप, यानी अब वो खिलौनों वाली दुकान पे चले गए जहाँ पे खिलौने मिलते हैं। अब यहाँ पर देखिए फादर बात कर रहे हैं यानी अब्बू कुछ कह रहे हैं। फादर ने क्या कहा? Hasan, what do you want, यानी उन्होंने हसन से पूछा कि हसन तुम्हें क्या चाहिए। अब हम देखते हैं कि हसन ने क्या जवाब दिया। I want a bat and a ball, यानी मुझे एक बल्ला और एक गेंद चाहिए। हसन ने क्या जवाब दिया कि मुझे एक बैट और एक बॉल चाहिए, यानी एक बल्ला और एक गेंद चाहिए। अब देखते हैं मदर ने कुछ कहा। Mother, Razia, what do you want. अब मदर ने जो है वो रजिया से पूछा कि Razia what do you want, यानी तुम्हें क्या चाहिए। फिर रजिया ने जवाब में क्या कहा? I want a big doll, मुझे एक बड़ी सी गुड़िया चाहिए। अब यहाँ पर सामने आप तस्वीर में भी देख सकते हैं, ये एक बुक शॉप की तस्वीर है। यहाँ पे देखिए बुक शॉप लिखा है, इस तस्वीर में देखें यहाँ पर आपको किताबें नजर आ रही होंगी, लेकिन बुक शॉप में किताबों के साथ साथ स्टेशनरी का और भी मुख्तलिफ चीजें होती हैं, यानी पेन, पेंसिल वगैरह। और यहाँ नीचे देखिए ये है टॉय शॉप, यानी खिलौनों की दुकान। इस दुकान में मुख्तलिफ किस्म के खिलौने मिलते हैं। चलें अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखें फिर से वही ब्रैकेट्स लगे हैं। अब यहाँ पर देखते हैं क्या लिखा है, at the cold drink shop. At the cold drink shop. Cold drink shop कौन सी होती है? जहां से जूस और आइसक्रीम वगैरह मिलती हैं। चलें अब हम आगे पढ़ते हैं। अब फादर ने फिर से कुछ कहा, What do you want children? यानी अब फादर ने बच्चों से पूछा कि बच्चों को क्या चाहिए। चिल्ड्रन यानी बच्चे। फादर ने रजिया और हसन दोनों को मुखातिब किया, यानी उन दोनों से पूछा कि उन्हें अब क्या चाहिए। देखते हैं रजिया और हसन ने क्या जवाब दिया। रजिया एंड हसन, अब दोनों ने एक ही जवाब दिया, we want ice cream. Razia और हसन ने क्या कहा कि उन्हें आइसक्रीम चाहिए। They all come back home at last. अब रजिया और हसन फिर से कुछ कह रहे हैं। Razia and Hasan, thank you mother, thank you father. अब जब बच्चों ने आइसक्रीम खा ली तो फिर वो सबके सब घर वापस आ गए और रजिया और हसन ने अब अपने अम्मी और अब्बू को thank you कहा, यानी उनका शुक्रिया अदा किया। और रजिया और हसन ने अपने अम्मी अब्बू को thank you क्यों कहा? क्योंकि अम्मी और अब्बू ने उन्हें बहुत सारी चीजें खरीद के दी। चलें अब हम एक बार फिर से इसे रीड करते हैं। अब आपने भी मेरे साथ पढ़ने की कोशिश करनी है। One day, Razia and Hassan went shopping with their father and mother. They wanted to buy something at the bookshop. Mother, what do you want, Hassan? Hassan, I want a writing book and color pencils. Mother, what do you want, Razia? Razia, I want a pen and a story book at the toy shop. Father, Hassan, what do you want? Hassan, I want a bat and a ball. Mother, Razia, what do you want? Razia, I want a big doll. At the cold drink shop. Father, what do you want, children? Razia and Hassan, we want ice cream.
They all come back home at last. Razia and Hassan. Thank you, mother. Thank you, father. तो ये था वो पैसेज या इबारत जो शॉपिंग से मुतल्लिक थी, जिसे अभी हमने पढ़ा और समझा भी। अब आप इस वीडियो को दोबारा देखें और साथ में इस पैसेज को दोबारा से रीड करने की कोशिश कीजिए। इस तरह आपको बहुत जल्द इंग्लिश रीड करना आ जाएगी।